दिशा लर्निंग सेंटर के माध्यम से मैं आने वाली पीएससी परीक्षा के प्रतिभागियों के लिए यही कहना चाहूँगा कि परीक्षा हमारे लगभग 18 से 20 वर्ष की मेहनत और ज्ञान के जो संग्रह किया है हमने, उसका एक परफॉर्मेंस होता है, जिसको हमें दो घंटे में ये साबित करना होता है कि हमने पिछले अपने जीवन के बहुमूल्य समय 18 वर्ष तक इस सपने के लिए दिया था और उसके लिए हम पूरी तरह से तैयार थे। तो हमें तीन अक्षर पी एस सी प्री मतलब प्रिकॉशंस कुछ सावधानियाँ ज़रूरी हैं। परीक्षा से पूर्व ये सावधानी कि हम थोड़ा सा परहेज करें, शादी, विवाह, कोई कल्चरल प्रोग्राम, क्योंकि हम जाते हैं वहाँ पर लोग सज धज कर आते हैं, पता नहीं कौन सी चीज़ हमें पसंद आ जाए और वो हमारे दिमाग में घर कर जाए। दूसरा सावधानी ये रखें कि परीक्षा पूर्व थोड़ा सा नींद भी लें, ज़्यादा रात्रि जागरण न करें, क्योंकि अच्छा परीक्षार्थी वही है जो पूर्व से अच्छी तैयारियाँ किए हुए होता है। तीसरी बात इसी में सावधानी में परीक्षा के दौरान हम विशेष ध्यान दें कि बार बार वॉशरूम ना जाना पड़े, ऐसा कुछ खा के ना जाएँ, ऐसा कुछ पी के ना जाएँ। तो बेहतर है सावधानियाँ बरतें, छोटी छोटी सावधानियाँ हमारे सपनों तक हमें ले जाएँगी। दूसरा एस मतलब शेड्यूल, एक शेड्यूल बना लें कि आपका जो मजबूत पक्ष है उसको पहले परफॉर्म करना है। जैसे किसी का मैथ बहुत अच्छा होता है तो सी सेट के लिए आप पहले मैथ करें। जब आप उसका hundred percent hundred hundred percent अच्छा करेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा और आगे के क्वेश्चन करने में आपको बहुत मदद मिलेगी। और देखा होगा आपने शुरू में ही दो चार गलत हो जाए तो फिर मन घबराने लगता है कि क्या होगा, क्योंकि हम इंसान बहुत तेज है, हमारा दिमाग वो तत्काल सोचता है कहीं असफल ना हो जाए, और फिर जब असफल ना हो जाए सोचने लगते हैं तो मन और घबराने लगता है। तो अच्छा जो बन रहा होता है उस विषय को शेड्यूल कर लें कि हमें पहले करना है, फिर जो बीच वाला है, फिर जो नहीं बन रहा वो करेंगे। तीसरा कॉमन सेंस, जब हमारे परीक्षा में बैठते हैं तो 60 से 70 परसेंट सभी से बन जाते हैं, फिर बाकी जो लास्ट के 10 से 15 परसेंट होते हैं जो नहीं बनते उनमें हम तुक्का लगाते हैं। तुक्का की जगह कॉमन सेंस यूज करें। कॉमन सेंस कैसे? बहुत से ऐसे प्रश्न होंगे जो पूरे प्रश्न पत्र में दो दो बार उसी से रिलेटेड रहते हैं। आप उस विषय को अपने मन में एक बार दोहराएँ, आपको अपने आप क्लिक करेगा, नहीं यार इसका जवाब ये हो सकता है, मैंने ऐसा पढ़ा था। तो कॉमन सेंस का उपयोग करें। इन बातों को ध्यान रखते हुए आप अपनी परीक्षा में जाएं। मेरी शुभकामनाएं हैं, आप बहुत अच्छे अधिकारी बने और आपको परीक्षा में सफलता मिले। बहुत बहुत शुभकामनाएं।